हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने अमोफस एंड Crystalline Solids के बारे में समझा और हमने ये भी देखा कि किस तरह से पार्टिकल्स की अरेंजमेंट चेंज होने पर Properties इतनी ज़्यादा डिफर कर सकती हैं। Crystalline Solids जो हैं उनमें लॉन्ग रेंज ऑर्डर है और अमोफस सॉलिड्स में शॉर्ट रेंज ऑर्डर अरेंजमेंट है पार्टिकल्स की, जिसके कारण उनकी Properties में काफ़ी डिफरेंस अराइज होता है। अब हम देखते हैं कि Crystalline Solids जो हैं, अ, उनके, अ, डिटेल में उसको स्टडी करेंगे कि किस किस टाइप के होते हैं Crystalline Solids आगे। तो जो मेटल्स हैं मोस्टली जो हम देखते हैं, अ, मेटल्स हमारे सामने जितने भी मेटल्स हैं, चाहे वो आयरन है, जिंक है, आ, गोल्ड है, ठीक है, ये सभी क्या है, ये सभी क्रिस्टलाइन हैं। और इसके अलावा कुछ नॉन मेटल्स भी हैं जो क्रिस्टलाइन हैं, for example iodine, sulphur and phosphorus, ये सभी भी क्रिस्टलाइन होती हैं। अ, तो जो मेटल्स हैं वो प्योर फॉर्म में जो मेटल्स हैं वो सभी क्रिस्टलाइन हैं। अ, आप कहीं कहीं पर अमोफस मेटल के बारे में भी, अ, आप देखोगे कि कहीं किसी किसी जगह पर आपको अमोफस मेटल्स भी लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन वो प्योर मेटल नहीं है, वो यूजुअली एलोइज होती हैं जो जिन्हें हम अमोफस मेटल्स कहते हैं, ठीक है। तो अब हम देखते हैं जो Crystalline Solids हैं आगे कितने टाइप के हैं, किस बेस पर हम इनको डिवाइड कर रहे हैं अलग-अलग कैटेगरीज में। अ, जो बेसिस है Crystalline Solids की कैटेगराइजेशन का वो क्या है, वो है इंटरमोलिकुलर, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, ठीक है। जो पार्टिकल्स हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड को बनाने वाले पार्टिकल्स हैं उनके बीच में किस टाइप की, अ, इंट्रैक्शंस हैं, किस टाइप के फोर्सेस ऑफ इंट्रैक्शन हैं, उनके बेस पर Crystalline Solids को चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। ये जो, अ, फोर्सेस हैं इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, ये किस किस टाइप के हो सकते हैं, इनके बारे में आप ऑलरेडी इलेवेंथ क्लास में पढ़ चुके हो। ये हो सकते हैं लंदन फोर्सेस जो कि काफ़ी वीक फोर्सेस होते हैं, इनको हम इंड्यूस्ड डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शन भी कहते हैं, या हो सकते हैं वैंडरवाल फोर्सेस, ओके। इसके अलावा हो सकते हैं dipole dipole interactions, induced dipole dipole interactions अलग हैं और जो डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शंस हैं वो अलग हैं। And next is hydrogen bonding, ठीक है। इनके बेस पर जो, अ, Crystalline Solids हैं वो चार टाइप के हैं, उनको हम वन बाय वन करेंगे। तो सबसे पहले जो क्रिस्टलाइन सॉलिड की हम टाइप कर रहे हैं that is molecular solids.
तो कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें हर सॉलिड के बारे में डिस्कस करने हैं। हर सॉलिड के आप अगर इनको पॉइंट्स बनाकर करेंगे, पॉइंट्स बनाकर लर्न करेंगे, समझेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएंगे। तो जो मोलिकुलर सॉलिड्स हैं, मोलिकुलर सॉलिड्स में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, सबसे पहला जो पॉइंट हमें ध्यान रखना है किसी भी सॉलिड के बारे में, क्रिस्टलाइन सॉलिड के बारे में हमें बताना है, वो है उसमें कि उसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या हैं जो कि उसको बनाते हैं। Constituent particles of molecular solids क्या हैं, जैसे कि नाम से ही है, वो होंगे मॉलिक्यूल्स, है ना। मोलिकुलर सॉलिड्स में पार्टिकल्स क्या होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे। और इसके बाद हम सेकंड जो है इसका, जो हमें डिस्कस करना है, that is electrical conductance. Electrical conductance, जो मोलिकुलर सॉलिड्स हैं they are insulators, या हम कहेंगे non conductors, non conductors of electricity. ये आपको ध्यान रखने हैं ये दो पॉइंट, क्योंकि जो मोलिकुलर सॉलिड्स हैं ना, ये आगे फिर तीन टाइप के हैं और वो तीनों ही टाइप्स के लिए कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स भी सेम रहेंगे, मोलिक्यूल्स, और इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी सबकी यही है, नॉन कंडक्टर हैं सभी इलेक्ट्रिसिटी के, ठीक है। तो आपको constituent particles of all the molecular solids are molecules and electrical conductance अगर हम बात करें तो they are non conductor of electricity और वी में से, वी में से they are insulators. तो अब हम इनकी डिफरेंट टाइप्स जो हैं वो हम करते हैं। One is ionic solid, sorry non polar, non polar molecular solids, ठीक है। और जो सेकंड टाइप है वो है पोलर मोलिकुलर सॉलिड्स, और जो थर्ड है वो है hydrogen bonded, hydrogen bonded molecular solids. ये तीन टाइप हैं मोलिकुलर सॉलिड्स की, इनको हम साथ-साथ ही डिस्कस करेंगे इनके बारे में। सबसे पहले कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हमने कर ही लिया कि इसमें क्या है, सभी में मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, तो वो हमें बार-बार बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो हम देखते हैं कि उनमें फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन क्या है। कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स इसमें भी नॉन पोलर मोलिकुलर सॉलिड्स में भी मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, पोलर मोलिकुलर सॉलिड्स में भी मॉलिक्यूल्स हैं और हाइड्रोजन बॉन्डेड मोलिकुलर सॉलिड्स में भी मॉलिक्यूल्स हैं। तो इनमें जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शंस हैं, फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन वो क्या है, Forces of attraction non polar molecular solids में वीक फोर्सेस हैं काफ़ी, और सबसे वीक फोर्सेस जो होते हैं वो होते हैं वीक डिस्पर्जन फोर्सेस, और इनको हम लंदन फोर्सेस भी कहते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया है। ये आप इलेवेंथ में कर चुके हैं, फिर भी मैं थोड़ा सा आपको इनके बारे में बता देती हूँ कि इन्हें हम, अ, इनको एक और नाम से जाना जाता है, induced dipole dipole interactions, induced dipole dipole interactions या फोर्सेस। अब ये क्योंकि नॉन पोलर हैं, नॉन पोलर मतलब कि इनमें पोल्स नहीं है, और, अ, जिस तरह से अगर हम बात करें इसमें हम एग्जांपल लें, अगर हाइड्रोजन का हम एग्जांपल लेते हैं एच टू मॉलिक्यूल का, ठीक है, हाइड्रोजन सॉलिड फॉर्म में है अगर, तो हम उसका एग्जांपल ले रहे हैं, या हम बात कर रहे हैं, अ, आयोडीन की, ठीक है, ये जब सॉलिड फॉर्म में है तो आप देख रहे हो कि जो मॉलिक्यूल है हाइड्रोजन का, दोनों एटम्स जो हैं सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के हैं, इसका मतलब कोई डाइपोल यहाँ पर नहीं बनेगा, ठीक है, अगर कोई डाइपोल नहीं बनेगा तो पोलैरिटी भी नहीं होगी, और पोलैरिटी नहीं होगी तो ये नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स होंगे, ठीक है। तो अगर ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ऐसे ही एक दूसरा नॉन पोलर मॉलिक्यूल है आयोडीन का, तो इनके बीच में किस टाइप के फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है, वो है वीक डिस्पर्शन फोर्सेस या लंदन फोर्सेस, ठीक है। और इंड्यूस्ड डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन का मतलब क्या है कि इनमें वैसे डाइपोल नहीं बना हुआ है, डाइपोल नहीं है, दोनों सेम एटम है, आयोडीन आयोडीन इसमें भी और इसमें भी कोई डाइपोल नहीं है, लेकिन कई बार क्या होता है इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट के कारण इलेक्ट्रॉन्स कुछ टाइम के लिए, बहुत ही कम टाइम के लिए, सेकंड के भी बहुत छोटे हिस्से के लिए अगर एक साइड पर आ जाते हैं तो उसमें कुछ देर के लिए डाइपोल इंड्यूस हो जाता है। और ऐसे ही अगर वो किसी और मॉलिक्यूल में भी इंड्यूस हो गया तो इंड्यूस्ड डाइपोल के कारण जो आपस में इंटरेक्शन हो रही हैं वो है इंड्यूस्ड डाइपोल इंटरेक्शंस, ठीक है। तो जो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं इनमें फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन हैं वीक डिस्पर्जन फोर्सेस, या हम इन्हें लंदन फोर्सेस भी कहते हैं, या हम इन्हें इंड्यूस्ड डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस भी कहते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स में, जैसा कि नाम से ही है कि इनके अंदर पोल्स हैं, पोल्स बने हुए हैं, डाइपोल बने हुए हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं इसके अंदर पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स में, अ, एच सी एल की या फिर एस ओ टू की, इनके अंदर क्या है, इनके अंदर पोल्स हैं, क्योंकि जो एटम्स हैं इसको बनाने वाले मॉलिक्यूल को, अ, उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस होगा तो जो बॉन्ड्स हैं वो डाइपोल बन जाएंगे, हर बॉन्ड पर एक डाइपोल बन जाएगा, ठीक है। और इसलिए ये जो मॉलिक्यूल्स होंगे ये पोलर मॉलिक्यूल्स होंगे, और पोलर मॉलिक्यूल्स में जो आपस में इंटरेक्शंस होंगी वो किस टाइप की होंगी, वो होंगी डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस।
जब सभी मॉलिक्यूल्स पोलर मॉलिक्यूल्स हैं तो उनमें जो इंट्रैक्शंस हैं वो डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शंस होंगी, ठीक है। कि जैसे एक एच सी एल मॉलिक्यूल है, इसमें partially negative charge, partial positive charge, ठीक है, तो ये एक डाइपोल बन गया। ऐसे ही अगर दूसरा डाइपोल सामने आता है जिसमें इसी तरह से ही बिल्कुल, तो इनमें अपोजिट चार्जेस के आमने सामने होने के कारण क्या होगा, इंट्रैक्शन होगी, और इसे ही हम बोलते हैं dipole dipole interaction. This is a dipole, one dipole and this is another dipole. तो डाइपोल और डाइपोल के बीच में जो इंट्रैक्शंस है वो है डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शंस। अब क्योंकि ये आप अच्छे से जानते हो कि जो आयंस होते हैं, अपोजिट आयंस, अपोजिट चार्ज के आयंस होते हैं, एनायन और कैटायन, वो एक दूसरे को काफ़ी स्ट्रोंगली अट्रैक्ट करते हैं, काफ़ी स्ट्रोंगली वो एक दूसरे को, अ, पकड़ कर रखते हैं। तो यहाँ पर चाहे फुल चार्ज नहीं है, क्लोराइड पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज है और हाइड्रोजन पर भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, फुल चार्ज नहीं है लेकिन फिर भी पार्शियल चार्ज है और उसके कारण ही इनके अंदर इंटरेक्शंस है। तो ये जो इंटरेक्शंस है ये स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस है। इसके बाद हम बात करते हैं हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। आप जानते हैं कि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो किस में होती है? Hydrogen bonded molecular solids, constituent particles क्या हैं? मॉलिक्यूल्स ही हैं, लेकिन कौन से मॉलिक्यूल्स हैं इनमें? इनके जो मॉलिक्यूल्स हैं, molecules of hydrogen with fluorine और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये तीनों हम क्या बोलते हैं? इन तीनों को हम मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स बोलते हैं। और जब हाइड्रोजन इन तीनों में से किसी एक के साथ बॉन्ड बनाकर एक मॉलिक्यूल बनाता है तो वो मॉलिक्यूल्स दूसरे वैसे ही दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकते हैं या करते हैं, ठीक है। और उस टाइम पर उनके बीच में जो इंट्रैक्शंस होंगी उन्हीं इंट्रैक्शंस को ही तो हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग बोलते हैं। इनमें जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है वो क्या है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। यहाँ पर है वीक डिस्पर्जन फोर्सेस, यहाँ पर है डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शंस और यहाँ पर है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। तो ये तीनों टाइप के सॉलिड्स की जो हमने फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन की बात की वो है यहाँ पर। इसके बाद हम बात करते हैं इनकी फिजिकल स्टेट की, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट जो हमने डिस्कस किया था वो था forces of attraction. Second point जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। तो, अ, sorry, physical state, physical state क्या है? जो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं वो हमें गैसियस स्टेट में मिलेंगे या लिक्विड स्टेट में मिलेंगे। वीक फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है मॉलिक्यूल्स के बीच में, तो ये गैस या लिक्विड फॉर्म में ही मिलते हैं। जो पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं वो भी गैस या लिक्विड स्टेट में ही मिलते हैं। और जो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं वो हमें, ये जो मैं फिजिकल स्टेट की बात कर रही हूँ ये मैं बात कर रही हूँ एट रूम टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर पर ये हमें किस स्टेट में मिलेंगे। जब मैं कह रही हूँ सॉलिड, तो वो सॉलिड तो हैं ही, हम उनकी Solid State की बात कर रहे हैं। जो भी हम प्रॉपर्टी डिस्कस कर रहे हैं हम उनकी Solid State की Properties डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन वो रूम टेम्परेचर पर हमें किस स्टेट में मिलेंगे? जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं, वो भी गैस या लिक्विड स्टेट में मिलेंगे। पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स भी गैस या लिक्विड स्टेट में मिलेंगे। और जो हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं वो या तो हमें मिलेंगे वोलेटाइल लिक्विड्स की फॉर्म में, वोलेटाइल लिक्विड और सॉफ्ट सॉलिड्स। ठीक है, ये है इनकी फिजिकल स्टेट। ठीक है, इसके बाद हम देख इनके एग्जाम्पल्स मैंने आपको साथ साथ बता ही दिए हैं, फिर भी हम इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। हम, अ, जब हम इनकी बात कर रहे हैं, अ, तो हमने एग्जाम्पल इनके साथ साथ कर लिए थे, फिर भी हम देखते हैं इसमें कि जो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं उसके मैंने आपको एग्जाम्पल बताए थे। हाइड्रोजन जब ये Solid State में है, ठीक है, क्लोरीन, आयोडीन, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। या हाँ, इसमें एक और ध्यान रखने की बात है कि ये तो हमने कहा कि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स हैं, लेकिन ये आर्गन या हीलियम ये एटॉमिक फॉर्म में होते हैं, इनके जो सॉलिड्स होंगे, इनके मॉलिक्यूल्स नहीं होते हैं आर्गन और हीलियम के, लेकिन ये भी नॉन पोलर मॉलिक्यूल सॉलिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं अपनी Solid State में। ठीक है, और इसके एग्जाम्पल्स हैं पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के एग्जाम्पल हैं solid sulphur dioxide, solid ammonia, और हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के एग्जाम्पल्स हैं H F, H two O. ठीक है, अब आप देखिए कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर एक पॉइंट बहुत ही ज़रूरी है ध्यान रखना आपको। मैंने आपको बताया कि इसके जो एग्जाम्पल मैंने बताया कि constituent particles hydrogen bonded molecular solids में molecules of hydrogen with fluorine यानी कि एच एफ, या विद ऑक्सीजन यानी कि एच टू ओ, या विद नाइट्रोजन यानी कि एन एच थ्री। तो यहाँ पर एन एच थ्री भी आना चाहिए एग्जाम्पल में, लेकिन एन एच थ्री तो हमने यहाँ पर लिखा है। तो ये जो है सॉलिड अमोनिया, ये पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड है या हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड है, या ये दोनों ही है? ऐसा नहीं है कि जो अमोनिया है आपको अभी सिर्फ ये, क्योंकि बहुत ही एक, अ, काफ़ी गहराई में जाने वाली, अ, जो पॉइंट है ये उस टाइप का है, गहराई में जाकर स्टडी करने वाला, लेकिन आपको मैं सिंपली ये बताऊंगी कि जो अमोनिया है वो एस टी पी पर इस, अ, जो है गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट करता है। ठीक है, और वहाँ पर इसकी जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ये इतनी वीक होती है, अ, कि जो नाइट्रोजन है, एक्चुअली क्या है कि नाइट्रोजन पर लोन पेयर होने के कारण, ये ल्यूइस बेस की तरह से ज़्यादा एक्ट करता है, ठीक है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ ये कम शो करता है, हाइड्रोजन डोनर की तरह से एक्ट नहीं करेगा बल्कि ये हाइड्रोजन एक्सेप्टर की तरह से एक्ट करता है। तो हम इसको हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड में इंक्लूड ना करके हम इसे पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में इंक्लूड करते हैं because of its lone pair, जो कि काफ़ी स्ट्रोंगली इसको एक ल्यूइस बेस की तरह से एक्ट करने के लिए, अ, एक्ट करने के लायक बना देता है। और हम अमोनिया को ल्यूइस बेस की तरह से ही पढ़ते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग ल्यूइस बेस है ये, ठीक है। तो यहाँ दोबारा से आपको बता रही हूँ कि जो अमोनिया है वो सॉलिड अमोनिया हम पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में इंक्लूड करते हैं, ना कि हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड में, because at S T P ammonia exist as a gas, ठीक है। तो और इस ये एक ल्यूइस बेस की तरह से एक्ट करता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ल्यूइस बेस की तरह से एक्ट करता है। और जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है जैसे जैसे इसमें काफ़ी कम है hydrogen bonding in comparison to water and H F, ठीक है। तो ये पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में ही आएगा अमोनिया, ये आपको ध्यान है। अभी यहाँ पर आपको सिर्फ एग्जाम्पल लर्न करने हैं, आपसे इस टाइप का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि अमोनिया जो है वो पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड हम क्यों कह रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड में क्यों नहीं इंक्लूड कर रहे हैं। यहाँ क्योंकि मैंने, अ, मुझे ये बताना ज़रूरी लगा कि जब मैंने ये डिस्कस किया है कि अमोनिया हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाले में ऊपर के पॉइंट्स में, तो यहाँ क्लैरिफाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम इसे फिर यहाँ पर इसका एग्जाम्पल क्यों नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसके example. This was all about molecular solids, ठीक है। तो हमने फर्स्ट टाइप के, अ, जो सॉलिड्स हैं Crystalline Solids वो हमने डिस्कस किए हैं and they are molecular solids. अब हम सेकंड टाइप के मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के बारे में डिस्कस करेंगे और वो है आयनिक सॉलिड्स। तो इसमें भी हम बिल्कुल उसी तरह से चलेंगे, इसके जो पॉइंट हैं एक एक करके पॉइंट्स इसके डिस्कस करेंगे हम। फर्स्ट इसका जो पॉइंट है that is constituent particles. आप आयनिक सॉलिड्स बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं तो इसलिए आपको इनके बारे में पता होगा कि इनमें जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो क्या हैं, वो है आयंस। और कौन-कौन से आयंस, दोनों ही टाइप के आयंस होंगे, cations as well as anions, दोनों मिलकर ही आयनिक सॉलिड बनाते हैं। जैसे कि एन ए सी एल हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। एन ए सी एल जो है उसको बनाने वाले आयंस हैं, उसके क्रिस्टल में सोडियम आयंस और क्लोराइड आयंस मिलते हैं, ओके। इसके बाद जो सेकंड जो पॉइंट है हम इसमें डिस्कस करेंगे वो है इसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस।
आप सोचिए कि जो आयनिक सॉलिड्स हैं उनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस कैसी होती है, किस टाइप से होते हैं वो। और ये आप अच्छे से जानते हैं कि in solid state, in solid state they are insulators. Ionic solids जो हैं वो Solid State में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं, means they are non conductors. But in molten state आप उनको मेल्ट कर लेते हो या फिर in their aqueous solution they are good conductor of electricity, good electrical conductors. क्योंकि आयंस जो हैं वो फ्री हो जाते हैं उस स्टेट में। Solid State में क्या है, आयंस जो हैं अपनी जगह पर फिक्स हैं, जिसके कारण कि वो मूव नहीं कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस तभी शो करता है कोई भी सब्सटेंस अगर उसमें फ्री चार्जेस हों तो, ठीक है, मोबाइल चार्जेस हों तो। वो मोबाइल चार्जेस इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्म में भी हो सकते हैं, आयंस की फॉर्म में भी हो सकते हैं। तो जब हम आयनिक सॉलिड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल जो चार्जेस हैं वो कौन से हैं, वो हैं आयंस की फॉर्म में। और मोल्टन स्टेट में या एक्वस सॉल्यूशन में ions are free to move, इसलिए वो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट हम करेंगे discuss, that is forces of attraction. Ionic solids में उसको बनाने वाले जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो क्या हैं, आयंस हैं ना, positive ion and negative ions, इनको बनाने वाले पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस हैं। तो इनके बीच में जो अट्रैक्शंस होंगे, अगर ये एक एंटिटी है, ठीक है, जैसे कि एन ए सी एल अगर मैं मान लेती हूँ इसको, तो ये दूसरी एंटिटी है, तो इनके बीच में जो अट्रैक्शन है, जो फोर्सेस हैं वो किस टाइप के हैं, उनको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस। ठीक है, तो इनमें जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है आयनिक सॉलिड्स के मॉलिक्यूल्स के बीच में, पार्टिकल्स के बीच में, they are electrostatic forces of attraction, या हम इनको कूलम्बिक फोर्सेस भी कहते हैं। और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होते हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग हैं ये, जो इनको काफ़ी मजबूती से पकड़ कर रखते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है फिजिकल स्टेट।
फिजिकल स्टेट क्या होगी इनकी? ये सभी क्या होते हैं? सॉलिड्स होते हैं, सॉलिड फॉर्म में होते हैं। आपको ध्यान रखना है हम फिजिकल स्टेट किस पर बात करें, एट रूम टेम्परेचर। अगर मैं कहीं पर भी अगर ये बताना भूल जाऊँ कि फिजिकल स्टेट, अ, किस, अ, टाइम पर, किस, अ, टेम्परेचर और प्रेशर पर हम बात करें, तो वो रूम टेम्परेचर पर है। तो ये जो सब्सटेंसेस हैं आयनिक सॉलिड्स जो हैं वो सॉलिड फॉर्म में ही मिलेंगे, अ, रूम टेम्परेचर पर, लेकिन ये काफ़ी ब्रिटल होते हैं। ब्रिटल मीन्स, अ, हिंदी में अगर हम इनको कहें तो ये भंगुर होते हैं। भंगुर मीन्स जो आसानी से टूट जाते हैं, चोट करते ही टूट जाते हैं। तो इसका एग्जाम्पल, अ, नमक भी है, जैसे कि किसी भी टाइप का नमक, नमक अलग-अलग फॉर्म में आता है। आप जानते हैं काला नमक, सेंधा नमक या, अ, आयोडाइज साल्ट होता है। तो आप किसी भी फॉर्म में नमक को ले लें, अगर आप उसको किसी भी चीज़ से उसके ऊपर हिट करेंगे उसको तो वो टूट जाता है, उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। तो इसका मतलब वो हार्ड तो है, आप टच करेंगे तो that is hard in touch, लेकिन वो ब्रिटल है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं उनके मेल्टिंग पॉइंट की।
मेल्टिंग पॉइंट क्या है इनके? काफ़ी हाई है। आयनिक सॉलिड्स हाई क्यों है? क्योंकि आयंस के बीच में जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए उनको मेल्ट करने के लिए हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है।
नेक्स्ट इसके फिर उसके बाद मैं आपको एग्जांपल्स बता देती हूँ इनके एग्जांपल्स। आप जानते हैं जितने भी आयनिक सॉलिड्स, आयनिक कंपाउंड्स हैं वो सभी आयनिक सॉलिड में आते हैं। सोडियम क्लोराइड है, कैल्शियम फ्लोराइड है, जिंक सल्फाइड है, ये सभी क्या है, ये आयनिक सॉलिड के एग्जाम्पल हैं। ओके, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है वो है, तो एक इसमें जो हमने मोलिकुलर सॉलिड्स डिस्कस किए हैं, इनमें एक चीज़ रह गई थी और वो थी इनके थर्ड जो पॉइंट हमें यहाँ पर बताना था वो था मेल्टिंग पॉइंट। मेल्टिंग पॉइंट जो है इनके लो होते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। जब हम आयनिक सॉलिड में डिस्कस कर रहे हैं मेल्टिंग पॉइंट तो हमें इसमें भी करना है, वो मोलिकुलर सॉलिड्स में भी जो मेल्टिंग पॉइंट है वो इनके लो होते हैं, जबकि जो आयनिक सॉलिड्स हैं इनके मेल्टिंग पॉइंट हाई होते हैं। नेक्स्ट हम इसमें करेंगे थर्ड टाइप के जो सॉलिड्स हैं हमारे वो हैं मेटेलिक सॉलिड्स। नाम से ही है मेटेलिक सॉलिड्स, मतलब जितने भी मेटल्स हैं वो सभी मेटेलिक सॉलिड ही होंगी, ठीक है। तो इनके अंदर सबसे पहले अब हम डिस्कस करेंगे क्या इनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। तीसरे टाइप के Crystalline Solids हम पढ़ रहे हैं और वो हैं मेटेलिक सॉलिड्स। कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या हैं इसमें, अगर मैं कहूँ मेटल एटम्स तो ये भी करेक्ट होगा, लेकिन अगर मैं ये कहूँ पॉजिटिव मेटल आयंस तो ये भी सही होगा। लेकिन पॉजिटिव मेटल आयंस एक साथ तो रह नहीं सकते, पॉजिटिव आयन कोई भी है, सभी कैटायन। अगर आप सोचें कि आपके पास एक पूल है, एक आपके पास, आप ये मान लीजिए कि समुद्र है और वो सिर्फ पॉजिटिव आयंस का भरा हुआ है, तो क्या ऐसा हो सकता है? बिल्कुल भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उनमें रिपल्जन्स इतनी ज़्यादा होंगी कि कभी भी पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे के साथ नहीं रह पाएंगे। तो फिर पॉजिटिव मेटल आयंस यहाँ कैसे एग्जिस्ट कर सकते हैं? एक्चुअली आप सभी जानते हैं कि जो मेटल्स हैं, एल्कली मेटल्स हैं या एल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग मेटल्स हैं, उनके outer most electrons loosely bound होते हैं और वो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स, जब ये Solid State में आते हैं मेटल्स, तो वो लूजली बाउंड जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इनसे अलग हो जाते हैं, वो फ्री हो जाते हैं और इस तरह से बन जाता है कि सभी मेटल एटम्स हैं, यहाँ पर मैं वन पॉजिटिव चार्ज ही दिखा रही हूँ, ये हर मेटल एटम का जो इलेक्ट्रॉन था वो इसके आसपास रहेगा इस तरह से, ठीक है। वन पॉजिटिव है तो वन ही इलेक्ट्रॉन इसका हुआ ना आउटर मोस्ट शेल में, वो इससे अलग हो गया। सोडियम आयन की बात कर सकते हैं आप, सोडियम मेटल की बात कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से कि ये इस तरह से बन जाता है कि जो मेटल आयंस है ना, पॉजिटिव मेटल आयंस, वो इलेक्ट्रॉन्स के पूल के अंदर पड़े हुए हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं इन आयंस के पास, इन पॉजिटिव मेटल आयंस के पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं they are evenly distributed, मतलब कि रेगुलर डिस्ट्रीब्यूशन है। ऐसा नहीं है कि कहीं पर इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हो गए और कहीं पर कम हो गए। ये इलेक्ट्रॉन चाहे इसका नहीं है, ये इलेक्ट्रॉन चाहे इसका भी है, लेकिन एक के पास जितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, अगर इस पर वन पॉजिटिव चार्ज है तो इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन रहेगा, बाकी इलेक्ट्रॉन्स भी रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये किसी इसी मेटल एटम में से ही निकला हुआ हो। इलेक्ट्रॉन किसी भी मेटल एटम का हो सकता है, but evenly distribution, even distribution होगा इलेक्ट्रॉन्स का। इलेक्ट्रॉन्स का एक पूल है और उसके अंदर पॉजिटिव मेटल आयंस पड़े हुए हैं and electrons are evenly distributed with the, uh, all the metal ions, ठीक है। तो ये इनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं मेटेलिक सॉलिड्स के अंदर। जो इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट हमें डिस्कस करना है ये फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, उसके बाद है इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस। आप सभी जानते हैं कि जो हमारे घरों में बिजली की तारें होती हैं, इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस किए जाते हैं, वो उसमें कौन सी मेटल यूज़ की जाती है? उसमें यूज़ की जाती है copper metal. Copper wires use की जाती हैं इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस बनाने के लिए घर में या बिल्डिंग्स में किसी भी तरह की। तो क्यों किया जाता है कॉपर मेटल को यूज़? क्योंकि metals are good conductor of electricity even in solid state, ठीक है। तो हमने आयनिक सॉलिड के बारे में पढ़ा कि वो Solid State में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं, but metallic solids are good conductor of good conductors of electricity.
even in solid state. ये आपको ध्यान रखना है, तभी तो वायर्स जो है वो Solid State में ही तो होती हैं और वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाती हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ क्योंकि हम सभी में इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की बात कर रहे हैं तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस मैंने यहाँ पर मेन हेडिंग डाली है, लेकिन यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो मेटल्स हैं they are good thermal conductors also या गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट। ये भी आप नाइन्थ टेंथ में पढ़ते थे कि जो धातुएँ हैं वो विद्युत और ऊष्मा दोनों की अच्छी चालक होती हैं, इसीलिए जो भी हमारे घरों में यूटेंसिल्स होते हैं खाना बनाने वाले वो सभी मेटल्स के ही बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये है इनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे forces of attraction. Forces of attraction, जब मेटल एटम्स हैं या मेटल पॉजिटिव मेटल आयंस हैं तो उनके अंदर जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है वो सिंपली आपने लर्न करना है, that is metallic bonding. Metal metal atom के बीच में जो बॉन्डिंग है, जो इंट्रैक्शन है वो किस टाइप की है, वो है मेटेलिक बॉन्डिंग। उसको हम नाम ही देते हैं metallic bonding. Next is physical state. Metals के बारे में आप जानते हैं, मेटल्स किस फिजिकल स्टेट में मिलती हैं हमें, मेटल्स हमें मिलती हैं Solid State में, एक दो एक्सेप्शन को छोड़कर। यहाँ पर फिर से बताऊंगी एट रूम टेम्परेचर, क्योंकि लिक्विफाई भी किया जा सकता है इनको, हाई मेल्टिंग पॉइंट है इनके, लेकिन हम रूम टेम्परेचर पर बात कर रहे हैं तो जो मेटल्स हैं वो सॉलिड होते हैं, ठीक है। और एक्सेप्शन भी है इसके अंदर, मरकरी जो है वो सॉलिड नहीं होता है रूम टेम्परेचर पर। इसके बाद next is melting point. Melting point metals के हाई मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, काफ़ी हाई टेम्परेचर पर जाकर ये मेल्ट होती हैं। एक्सेप्शंस की मैं यहाँ पर बात नहीं कर रही हूँ, जनरल बात कर रही हूँ। आपको मेटल्स की तो बहुत सारी Properties आप जानते हैं इसमें, क्योंकि ये तो फाइव Properties, फाइव पॉइंट्स मैंने वो डिस्कस किए हैं जो हमने मोलिकुलर सॉलिड्स के बारे में डिस्कस किए हैं या आयनिक सॉलिड्स के बारे में डिस्कस किए हैं। इसके अलावा मेटल्स की जो और Properties हैं वो क्या है, ये डक्टाइल होती हैं, ये लस्ट्रस होती हैं, मेलेबल होती हैं, ऐसे ही ये सोनोरस होती हैं। तो काफ़ी Properties हैं मेटल्स की। इन फाइव Properties के अलावा वो आप सब आप जानते ही हैं कि डक्टाइल हैं, they can be drawn into wires, lustrous, they have shiny appearance, ठीक है, और malleable means they can be beaten into sheets, and sonorous means when struck with hard metal they produce sound, ठीक है। और इनकी हर, हर इस प्रॉपर्टी, एक एक जो भी प्रॉपर्टी है उसके कारण इनके काफ़ी न्यूमरस यूजेस होते हैं।
डक्टाइल हैं, इसलिए इनकी काफ़ी अलग यूज़ हैं, जैसे कि कॉपर की हम वायर्स कैसे बना पाए, क्योंकि कॉपर डक्टाइल है। लस्ट्रस है, शाइनी है, इसलिए इनकी ज्वेलरी बनती है। मेलेबल है, इसलिए इनकी जो जो व्हीकल्स हैं या बिल्डिंग्स में यूज़ होते हैं, शीट्स यूज़ होती हैं मेटल्स की, वो मेलेबिलिटी के कारण ही उनको हम शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। सोनोरस हैं, साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए इनकी बेल्स बनाई जाती हैं। ठीक है, all these are properties of metallic solids. और भी काफ़ी Properties हैं मेटल्स की, यहाँ हम इतनी ही डिस्कस करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा है फोर्थ टाइप का Crystalline Solids, वो है कोवलेंट सॉलिड्स। फोर्थ टाइप के Crystalline Solids are covalent solids. इनको आप कोवलेंट सॉलिड्स जो हैं इनको आप जांट मॉलिक्यूल्स भी कह सकते हो। जांट मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में होते हैं। जांट मीन्स बहुत बड़ा, वेरी वेरी बिग। ठीक है, तो इनके बारे में अब हम पढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट इसका भी हम वही लेंगे, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। कोवलेंट सॉलिड्स के कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होंगे? एटम्स होंगे। और एटम्स किसके? मेटल्स के एटम्स तो हमने देख लिया, मेटेलिक सॉलिड्स बनाते हैं, तो एटम्स किसके होंगे? ये नॉन मेटल्स के। ठीक है, इनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं एटम्स ऑफ नॉन मेटल्स। ठीक है, फिर आती है बात इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की। इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की अगर हम बात करें तो ये सभी क्या हैं? They are non conductor of electricity. क्या आप कोई एक नॉन मेटल सोच सकते हैं कि जो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी की? कार्बन के बारे में आप जानते हैं, क्या कार्बन गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का? हम जानते हैं कि कार्बन जो है, कार्बन की अलग अलग फॉर्म्स होती हैं, एलोट्रोप्स होते हैं, डायमंड है, ग्रेफाइट है, फुलरीन्स है। लेकिन जो डायमंड है और फुलरीन है, they are non conductor of electricity. लेकिन उसकी जो एक फॉर्म है ग्रेफाइट, वो एक्सेप्शन है इस केस में। ग्रेफाइट जो कि कार्बन होता है एक्चुअल में, is good conductor of electricity, और इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है जो बैटरीज वगैरह में। ठीक है, ये है इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस। नेक्स्ट इसमें है फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। अब कोवलेंट सॉलिड अगर हम कह रहे हैं, आयनिक सॉलिड्स में जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन थे वो हमने कहा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज है। आयनिक बॉन्डिंग भी कह सकते हैं हम उसको, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज भी कह सकते हैं, और हम उसको कूलम्बिक फोर्सेज भी कह सकते हैं। आयनिक फोर्सेज, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज या कूलम्बिक फोर्सेज। और जब हम कोवलेंट सॉलिड्स की बात करते हैं तो उसमें जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है वो है कोवलेंट बॉन्डिंग।
इनमें कोवलेंट बॉन्डिंग होती है, जैसे कि कार्बन और ग्रेफाइट। कार्बन के बारे में आपने टेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है कि कार्बन जो है वो कोवलेंट बॉन्डिंग उसके अंदर होती ही कोवलेंट बॉन्डिंग है। कार्बन कार्बन एटम्स के साथ कोवलेंट बॉन्डिंग करता है, हाइड्रोजन के साथ करता है, क्लोरीन के साथ करता है, काफ़ी सारे एटम्स के साथ वो कोवलेंट बॉन्डिंग ही करता है, ठीक है। तो कार्बन कार्बन के साथ तो करेगा ही, जैसे कि डायमंड है, डायमंड में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, ग्रेफाइट में एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। तो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो है इनमें कोवलेंट सॉलिड्स में, सभी कोवलेंट सॉलिड्स में forces of attraction are covalent bonding, और ये covalent bonding strong covalent bonding है, ठीक है। Next is physical state. Physical state जो है इनकी वो क्या है, ये they are hard, hard solids भी हो सकते हैं, और सॉलिड्स ही हैं, हार्ड तो सॉलिड ही होते हैं, they are hard solid and brittle, brittle भी हैं ये, ठीक है। ग्रेफाइट है, और या जब मैं कार्बन की ही अभी हमने बात की तो मैं कार्बन का ही एग्जांपल ले लेती हूँ। जो कार्बन है वो और भी फॉर्म्स में आता है, जैसे कोयले की फॉर्म में आता है, ठीक है, या डायमंड भी है, तो उनको अगर किसी चीज़ से तोड़ा जाए तो वो टूट जाते हैं। और लेकिन जो डायमंड है वो हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस है, ठीक है। डायमंड क्या है, हार्डेस्ट सब्सटेंस नोन, इसको आप नोट कर सकते हो, hardest diamond is hardest substance, ठीक है। Next is melting point. Melting point इनके काफ़ी हाई हैं, क्योंकि अगर बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग है इनके बीच में तो इनके मेल्टिंग पॉइंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। डायमंड का, ग्रेफाइट का melting point above three thousand degree Celsius होता है, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल्स हम देखते हैं तो एग्जाम्पल्स तो अभी मैंने आपको बता ही दिया, नॉन मेटल्स जो भी हैं, डायमंड है, सिलिकॉन कार्बाइड है, इसके एग्जाम्पल हैं। तो अब मैं थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेन करूँगी, क्योंकि आपकी एन सी ई आर टी की बुक में ग्रेफाइट को एक्सप्लेन किया हुआ है। ग्रेफाइट जो एक्सेप्शनल Properties शो करता है, तो उसके लिए आपको ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर जानना ज़रूरी है। डायमंड जो है, तो मैं आपको डायमंड के बारे में भी थोड़ा सा बता देती हूँ। डायमंड में क्या है, डायमंड भी कार्बन की ही एक फॉर्म है, एलोट्रोप है, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है, ठीक है। कार्बन में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है and each carbon is linked to four other carbon atoms tetrahedrally.
ठीक है, ऐसे ही हर कार्बन एटम, ये कार्बन तो चार कार्बन से लिंक्ड है टेट्राहेड्रली, वैसे ही जो ये चारों कार्बन एटम्स हैं वो फिर आगे लिंक्ड होंगे टेट्राहेड्रली और चार कार, तीन और कार्बन एटम से। तो इस तरह से काफ़ी बड़ा नेटवर्क बन जाता है, एक थ्री डायमेंशनल नेटवर्क बन जाता है, थ्री डी नेटवर्क बन जाता है इसका। तभी मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि ये जांट मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो बहुत बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं, कोवलेंट बॉन्डिंग से काफ़ी बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स बनाते हैं ये। ठीक है, ये तो है डायमंड के बारे में, और इसलिए ये काफ़ी, क्योंकि एक नेटवर्क बन जाता है बहुत बड़ा, इसलिए ये काफ़ी हार्ड सब्सटेंस है। फिर अगर मैं बात करूँ ग्रेफाइट की, ग्रेफाइट भी चाहे कार्बन का ही बना हुआ है, लेकिन इसमें एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है तो इसका मतलब है कि जो कार्बन है वो अपने carbon atomic number six, one S two, two S one, two P X one, two P Y one and two P Z one, ये इसकी एक्साइटेड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन है। आप ये कर चुके हैं हाइब्रिडाइजेशन किस तरह से होती है एटम्स के अंदर, मॉलिक्यूल्स के अंदर, ये आपने इलेवेंथ में अच्छे से पढ़ा है। तो ये इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन्स जो हैं ये एक्साइटेड स्टेट में इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो यहाँ पर कार्बन जो है ग्रेफाइट की ग्रेफाइट में जब हम बात करें तो कार्बन अपने इन तीन ऑर्बिटल्स को, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को यूज़ करता है, तीन सॉरी तीन ऑर्बिटल्स को यूज़ करता है हाइब्रिडाइजेशन के लिए, और तीन S P two hybrid orbits बनाता, ऑर्बिटल्स बनाता है। ठीक है, तो इस तरह से कार्बन जो है तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाएगा तो ये तीन ही बॉन्ड बनाएंगे, प्लेनर ट्राइगोनल या ट्राइगोनल प्लेनर, तो ये तीन कार्बन एटम से लिंक हो जाएगा और हर कार्बन एटम इन टर्न तीन और दो और कार्बन से लिंक हो जाएगा। तो इस तरह से कैसा स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा, हमें देखने को मिलेगा एक शीट स्ट्रक्चर। आप इसको पूरा बनाकर देख सकते हैं, हमें एक शीट स्ट्रक्चर यहाँ से मिलेगा, पूरी एक शीट बन जाएगी इस तरह से। ठीक है, ऐसे जो कार्बन एटम्स हैं शीट्स बना लेते हैं अलग-अलग। और शीट क्या है, शीट है एक टू डायमेंशनल शीट जो है वो टू डायमेंशनल शीट्स बना लेता है ये। अब जो शीट्स हैं, ये जो डायम ग्रेफाइट की शीट्स बनी है, अब हमें पता है कि इनमें एक इलेक्ट्रॉन यूज़ नहीं हुआ है हाइब्रिडाइजेशन में, तो हर कार्बन एटम के पास अपना वो इलेक्ट्रॉन है। ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है, इसी फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण graphite is good conductor of electricity, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस के लिए फ्री चार्जेस का होना ज़रूरी है, और वो फ्री चार्जेस इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्म में भी हो सकते हैं और वो आयंस की फॉर्म में भी हो सकते हैं। जैसे हमने सो-, अ, आयनिक सॉलिड्स में पढ़ा कि आयंस थे, पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस, और मेटेलिक सॉलिड्स शायद मैंने मिस कर दिया वहाँ पर। इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स तो बताया आपको कि गुड कंडक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के, इवन इन सॉलिड फॉर्म क्यों है, क्योंकि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। यहाँ पर भी हर कार्बन एटम के पास एक फ्री इलेक्ट्रॉन है और ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ये शीट्स को, ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस के लिए काफ़ी जो है ज़रूरी है, अच्छा इलेक्ट्रिकल कंडक्टर इसको बनाता है। अब जो ये शीट्स हैं ग्रेफाइट की, अलग अलग शीट्स हैं, एक ये शीट हो गई, मान लो एक और शीट मैं यहाँ पर बना नहीं रही हूँ, सिर्फ लिख रही हूँ, टू डायमेंशनल शीट एक और है, तो ये आपस में sheets are linked to each other by weak van der Waals forces. Van der Waals forces हमें पता है कि काफ़ी वीक फोर्सेस होते हैं, ठीक है, उनसे सभी शीट्स आपस में लिंक होती हैं और ये फोर्सेस काफ़ी वीक हैं, इसीलिए जो शीट, ये फोर्सेस, ये शीट्स एक दूसरे के ऊपर स्लिप कर सकती हैं। अगर स्लिप करेंगी तो ये फोर्सेस टूट जाएंगे, ठीक है। मान लो यहाँ पर ये जो शीट है, इस कार्बन की जो लिंकेज थी या इंट्रैक्शन थी वो दूसरी शीट के इस कार्बन के साथ थी, ठीक है। जब आपने एक शीट को दूसरी शीट के ऊपर स्लिप किया या वो स्लिप हुई तो ये इंटरेक्शन जो है वो टूट जाएगी। ये कार्बन स्लिप होकर अगर इधर आ गया, ठीक है, तो यहाँ जो कार्बन था फिर इसकी इस कार्बन से इंटरेक्शन हो जाएगी, ठीक है। आप ये सोचिए कि आपने दो लाइनें बनाई हुई हैं एक दूसरे का हाथ पकड़ के, ठीक है, और एक एक आपने दो सिंपल लाइनें बनाई हुई हैं, आप लाइंस में खड़े हुए हैं, दो लाइन से आपने किसी का हाथ नहीं पकड़ा हुआ, लेकिन जो दोनों लाइंस के बच्चे हैं उन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है, एक एक हाथ पकड़ा हुआ है। तो अगर एक लाइन को मैं आगे मूव करने के लिए कहती हूँ, एक लाइन वहीं रहेगी, दूसरी लाइन को मैं आगे मूव करने के लिए कहती हूँ तो उन्हें हाथ छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा मूव करने के बाद जब वो आगे जाएंगे तो फिर आगे जाकर जो भी दूसरी लाइन का बच्चा उनके सामने होगा वो उसका हाथ पकड़ लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर ऐसा होता है कि दो शीट्स जो हैं उनके बीच में जो वैंडर वाल इंटरेक्शन थी, अगर एक शीट दूसरी शीट पर स्लिप करती है तो ये इंटरेक्शन टूट जाती हैं और जब ये आगे मूव कर जाती है तो फिर इनकी इंटरेक्शन जो है वो किसी दूसरे पॉइंट पर हो जाती है, वेंडर वाल इंटरेक्शंस। इसलिए जो ग्रेफाइट है वो काफ़ी स्लिपरी होता है। आप जानते हैं कि इसका पेंसिल्स के लेड बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, स्लिपरी है ये, ठीक है, और ये पेपर को ब्लैक भी कर देता है, ब्लैक मार्क कर देता है। Okay, this was about graphite. I hope कि आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई भी पॉइंट है जो आपको क्लियर, क्लियर नहीं हुआ है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Okay, thank you.